Hello, welcome to my new vlog and in this new vlog we are going to Banas Milk Dairy for an educational tour. हम लोग और मेरे college के जो सारे मेट्स हैं, हम लोग जा रहे हैं बनास मिल्क डेयरी में। तो इसमें बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है, तो स्टे विथ मी। और उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरा चैनल subscribe ज़रूर करिएगा। So let's go.
तो हम लोग सुबह साढ़े नौ बजे यूनिवर्सिटी पहुंच गए। वहाँ पर ऑलरेडी बसेस थी। साढ़े दस बजे तक सभी बच्चे जब आ गए तो अटेंडेंस लगकर हम लोग निकल पड़े बस से। ये जो डेयरी है वो लगभग तीस चालीस किलोमीटर दूर है, तो टाइम लगने वाला था बस में। बस में हम लोगों ने बहुत ज़्यादा मस्ती की, चिड़िया उड़, कबूतर उड़, तोता उड़ वाला गेम खेला, गाना गाया, dance किया, मज़ा बहुत आ रहा था। आखिर college Life का मज़ा तो इसी में है ना। हम लोगों के संग हम लोगों के सीनियर्स भी थे, first year, second year, third year के भी बच्चे थे। लगभग 45 मिनट के मज़ेदार सफ़र के बाद आखिर हमारा डेस्टिनेशन banas dairy आ ही गया। सभी के चेहरे पे एकदम मुस्कान छाई हुई थी जैसे ही डेयरी आया। और भैया लोगों ने हम लोग को इंस्ट्रक्शन दिया कि हम लोगों को पास ही रहना है, दूर नहीं जाना है ज़्यादा। अब हम लोग बस से उतर रहे हैं। banas dairy अमूल की सबसे बड़ी डेयरी है जो कि करखियांव उत्तर प्रदेश में है। यह 30 एकड़ क्षेत्रफल में व्याप्त है। इसे लगभग 475 करोड़ के लागत में बनाया गया है। यहाँ पर डेयरी उत्पाद जैसे दूध, दही, छाछ, घी, मिठाइयाँ, आइसक्रीम, बटर, लस्सी को प्रोसेस किया जाता है। इसका इनॉग्रेशन हाल ही में पिछले महीने फरवरी 2024 में नरेंद्र मोदी जी ने किया है। अब हम लोग यहाँ पर आके बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं क्योंकि हम लोगों ने कभी ऐसे देखा नहीं है कि ये जो डेयरी प्रोडक्ट्स होते हैं इनको कैसे प्रोसेस किया जाता है। बाहर से देखने में तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था, लग ही नहीं रहा था कि ये कोई फैक्ट्री है। बहुत ही सुंदर। हमारी यूनिवर्सिटी के अलावा भी यहाँ दो तीन कॉलेजेस के और बच्चे आए थे एजुकेशनल tour पर। हम सभी जानते हैं कि हर साल हमारे देश में लाखों बच्चे कुपोषण का शिकार होते हैं। उन्हें पर्याप्त मात्रा में प्रोटीन नहीं मिल पाता है। ऐसे में डेयरी उन इलाकों तक दूध के उत्पाद पहुंचाएगी जहां पे डेयरी उत्पादों की कमी है। हम बच्चों का स्वागत वहां के कर्मचारियों द्वारा विधिपूर्वक टीका लगाकर किया गया। इस डेयरी के बनने से आसपास के पशुपालक बहुत खुश हैं। यह डेयरी एक लाख से ज़्यादा लोगों को अभी रोजगार दे रही है और यह संख्या कुछ ही महीनों में बढ़कर साढ़े तीन चार लाख हो जाएगी। हम सभी स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा खुश हैं, हमारी खुशी का कोई ठिकाना नहीं है। आते ही हम लोगों ने फ़ोटोबाजी चालू कर दी। कुछ आगे बढ़ने पर चाय का स्टॉल लगा था जहाँ पर हम बच्चों को पीने के लिए चाय मिल रही थी जो कि टेस्टी थी।
अभी चाय वाय मिला है, चाय वाय पी चुके हैं। डेयरी बहुत ज़्यादा बड़ी है और मतलब बहुत ज़्यादा सुंदर है, लग ही नहीं रहा है कि डेयरी है। सब लोग अंदर जा रहा है, अंदर कुछ प्रोग्राम होगा लाइक प्रेजेंटेशन जैसा। प्रोजेक्टर वोजेक्टर लगा है, देखते हैं क्या होता है। वैसे नज़ारा तो बहुत ज़्यादा अच्छा है, मतलब बनारस से जहाँ पे मैं रहती हूँ सिटी से ये लगभग 30-40 किलोमीटर दूर था।
यहाँ से हम लोगों को टेंट में बुलाया गया। टेंट में आकर सब लोग बैठ गए और अपनी अपनी सीटें ले ली। यहाँ पर लगभग एक घंटे का प्रोग्राम चला और हमें बताया गया कि क्यों और कैसे इस डेयरी को बनाया गया। हमें यहाँ पर बहुत सारी दिलचस्प जानकारियाँ भी मिली कि कैसे दूध को ख़राब होने से बचाया जाता है, कैसे दूध को ढेर सारे आसपास के गांवों से कलेक्ट किया जाता है और टिकाऊ बनाया जाता है। हमें यह भी पता चला कि चीज़ कैसे बनाते हैं, यहाँ की जो हैवी मशीनरी है वो कैसे वर्क करती है। लगभग एक घंटे तक यह प्रोग्राम चला और इसके बाद हम लोगों को बोला गया कि हम लोग जाकर फैक्ट्री visit कर सकते हैं। सभी स्टूडेंट्स लाइन लगाकर डेयरी के अंदर जाने लगे। अंदर बड़ी-बड़ी मशीनें थीं और हम लोग जीवन में पहली बार देखने वाले थे कि कैसे डेयरी प्रोडक्ट्स को प्रोसेस किया जाता है। अच्छा, कभी आपके मन में यह विचार आया है कि पैकेट बंद दूध इतने दिन तक क्यों चलते हैं और ख़राब नहीं होते हैं? इसका जवाब मैं आपको देती हूँ। एक प्रोसेस होता है पाश्चराइजेशन, इसकी वजह से। इस प्रोसेस में पहले दूध को 76 डिग्री सेल्सियस पे 15 से 20 सेकंड के लिए खूब गर्म किया जाता है। उसके बाद उसे 4 डिग्री सेल्सियस पर ठंडा होने के लिए छोड़ दिया जाता है और रेफ्रिजरेटर में स्टोर किया जाता है। इस प्रोसेस को करने के बाद दूध को ख़राब करने वाले जितने भी हार्मफुल बैक्टीरियाज होते हैं वो मर जाते हैं और दूध सेफ हो जाता है। हम सभी बच्चे डेयरी के अंदर चले गए और देखने लगे कि सारा प्रोसेस कैसे होता है। यहाँ पर हम लोगों ने बड़ी-बड़ी मशीनें देखी और देखा कि दूध कैसे मैन्युफैक्चर हो सकता है। आप देख रहे हैं कि ये जो दूध के पैकेट्स हैं ये कैसे आ रहे हैं और अंदर सारा प्रोसेस हो रहा है। वैसे इस डेयरी visit का हम लोगों से कोई कॉस्ट नहीं लिया गया और ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट था। हम लोग ग्लास के थ्रू देख रहे थे कि कैसे वर्किंग होता है, कैसे अकाउंट संभाला जाता है। इसके बाद ये भी देख रहे थे कि चीज़ें कैसे बन रही हैं। यहाँ पर बहुत सारे पैम्पलेट्स लगे हुए थे जिन पर ये था कि सारा प्रोसेस कैसे होता है, वेस्ट को कैसे मैनेज किया जाता है। इसके बाद मैं थोड़ा सा एक रेस्ट्रिक्टेड एरिया में चली गई जहाँ पर मुझे नहीं जाना चाहिए था। ज़्यादा अंदर नहीं, बस गेट के 2 फीट अंदर। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बहुत पीछे बड़ी-बड़ी मशीनें रखी हुई हैं। ये देखिए, ये कितनी बड़ी सी मशीन है, यहाँ पे दूध प्रोसेस होता है। इसके बाद हम लोग खिड़कियों से ताका झांकी कर रहे थे कि कैसे सब कुछ होता है। यहाँ पर अमूल की मिठाई बनने का सेक्शन था और हम लोग देख रहे थे कि कैसे मिठाइयाँ बन रही हैं।
वैसे एक बात तो मैं कह सकती हूँ कि हम लोग के मन में एक स्टीरियोटाइप है कि फैक्ट्री में बहुत ज़्यादा गंदगी रहती है, अनहाइजेनिक होता है, लेकिन जैसा आप सब भी देख सकते हैं कि यहाँ पर जो हाइजीन है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे से मेंटेन किया हुआ है। बहुत ही ज़्यादा हाइजेनिक प्लेस है। ये बहुत सारे मिल्क पाउडर है, काश ये मुझे खाने को मिल जाता, मेरे सपनों का मिल्क पाउडर। 45 मिनट्स बाद हम लोग बाहर आ गए और फिर बाहर हम लोग चल पड़े लंच लेने के लिए। देखते हैं लंच में क्या है। यहाँ से हम लोगों ने अपनी अपनी प्लेटें उठा ली। खाने में थी टिंडे आलू की सब्जी, पूड़ी, दाल और चावल। दाल चावल सब्जी टेस्टी थी, मगर पूड़ी थोड़ी सी कड़ी बनी थी। ये खाना खाती हुई मैं।
खाना पीना हो चुका है हम लोग का, तीन बज के बीस मिनट हो रहा है और खाना अच्छा था।
इसके बाद सब लोगों ने जमकर फ़ोटो वोटो ली और हम लोग निकल पड़े वापस जाने के लिए। हम लोगों को मिला ये रास्ते में भयंकर ट्रक जहाँ से दूध आता है।
तो इसी के साथ हम लोग का tour ख़त्म हुआ और हम लोग जा रहे हैं घर की तरफ। हम लोग जा रहे हैं वीआईपी लॉन्च में, बाकी लोग उधर लाइन में हैं।
जाते जाते हम लोगों को banas dairy की तरफ से एक पैकेट पकड़ाया गया। यहाँ का एक्सपीरियंस हम लोगों को बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। यहाँ पर आने के पहले हम लोग को कुछ नहीं पता था और जाने के बाद इतनी सारी इन्फॉर्मेशन लेकर गए हम लोग।
हम लोग एक घंटे से बकलोली करते हुए आ रहे हैं और लग रहा है कि पूरी बस हम लोग के लिए रुकी हुई है।
इसी तरह हम लोग खूब इंजॉय करते हुए और मस्ती करते हुए, dance करते हुए वापस यूनिवर्सिटी पहुँचे।
इसी के साथ हम लोग का ट्रिप हो गया ख़त्म और हम लोग निकल गए हैं बस से। सब लोग आ गया college, हम लोग जा रहे हैं। कैसा लगा अक्षत आपको घूम के?
Not bad, not bad, not bad. अरे हम भी हम भी हैं।
और कैसा लगा आपको?
अरे एकदम मजा आया, एकदम मजा आया।
तो मेरे साथ मेरे सीनियर भी गए थे, तो अभिषेक भैया आपको कैसा लगा घूम के?
बहुत मज़ा आया, एक नया एक्सपीरियंस रहा और पहली बार कोई भी पावर प्लांट देखा, मतलब जहाँ पे कोई भी चीज़ें बनती हैं, प्रोडक्शन प्लांट देखा, काफ़ी मज़ा आया, तो अच्छा एक्सपीरियंस।
तो ये घर आके मैंने इस बैग की अनबॉक्सिंग की है जो प्रसाद हम लोग को मिला है। तो देखते हैं कि इसमें क्या-क्या निकल रहा है। इसमें एक ब्लैंक सर्टिफिकेट निकला है जिसमें हम लोग अपना नाम और पता लिख सकते हैं और डेट भी डाल सकते हैं। इसके बाद इसमें क्या है, इसके बाद इसमें ये मोदी जी के ये सब है, उनका जनरल है और उनके योजनाओं के बारे में है कि क्या-क्या कार्य हुआ है, क्या-क्या काम हुआ है पिछले दस सालों में। और इसके बाद इसमें क्या है बैग में, इसके बाद इस बैग में है एक मिठाई। ये लाल पेड़ा हम लोगों को मिला है। खोल के देखते हैं कि लाल पेड़ा कैसा है। देखने में तो पैकेजिंग वैकेजिंग बिल्कुल एकदम नीट एंड क्लीन लग रही है। खोलिए, खोलिए इसे, टेस्ट करके देखते हैं कि इसका टेस्ट कैसा है।